शराब घोटाला, पिछले दो साल से ये शब्द आपने कई बात सुना होगा। दो साल से बीजेपी की सारी एजेंसीज कई रेड मार चुकी हैं, कई लोगों को गिरफतार कर चुकी हैं। लेकिन अभी तक एक भी पैसे का हेरफे कहीं नहीं मिला। कहीं से एक भी पैसा नहीं मिला। अगर भृष्टाचार वाकई हुआ है, तो इतने करोरो रुपए गए कहां, क्या सारा पैसा हवा में गायव हो गया। सच्चाई ये है कि किसी तरह का कोई भृष्टाचार हुआ ही नहीं है, अगर होता, तो पैसा भी मिलता। ऐसे फरजी केस में आम आदमी पार्टी के कई नेताओं को इन्होंने अभी तक जेल में रखा हुआ है, किसी के भी खिलाफ कोई सबूत नहीं है, कुछ साबित नहीं हो रहा है, खुले आम गुंडागर्दी चल रही है, किसों को भी पकड़ के जेल में डाल लो, अब बीज इन्होंने मुझे समन भेजे हैं, मेरे वकीलों ने मुझे बताया है कि ये समन गैर कानूनी है, क्यों गैर कानूनी है, ये मैंने इनको विस्तार से लिखके भेजाया है, मैंने बताया है कि उनके समन कैसे गैर कानूनी है, लेकिन उन्होंने मेरी एक भी बात का जवाब नही इसका मतलब उनके पास मेरी बातों का जवाब नहीं है इसका मतलब वे भी मानते हैं कि उनका notice गैर कानोनी है क्या मुझे एक गैर कानोनी समबन का पालिन करना चाहिए अगर कानोनी रूप से सही समबन आएगा तो मैं पूरा सही उप करूँगा बीजेपी का मकसद जाच करना तो है ही नहीं, इनका मकसद तो लोगसभा चुनाव में मुझे फरचार करने से रोकना है, ठीक लोगसभा चुनाव के पहले उन्होंने मुझे समझ मिला, क्यों? इस जाच को चलते दो साल हो गए, अभी ठीक लोगसभा चुनाव के पहले मुझ पहले मुझे बुला रहे हैं तो बीजेपी का मकसद कोई पूछताच करना थोड़ी है इनका मकसद है पूछताच के बहाने के एजरीवाल को बुला लो और उसे गिर्फतार कर लो ताकि मैं लोग समय चनाव में परचार ना कर पूँ आज बीजेपी भ्रस्चाचारियों को न मामले चल रहे थे या उन पर गंभीर आरोप लगे वे थे जैसी वो ने ताव बीजेपी में शामिल हुए उनके सारे पुराने मामले बंद कर दिये गए या ठंडे बस्ते में डाल दिये गए तो जो इनकी पार्टी जॉइन कर लेता है उसके सारे मामले रफद अपर दिये जो इनकी पार्टी में नहीं जाता वो जेल जाता है आज मनीज सिसोधिया संजय सिंग और विजयन आयर इसलिए जेल में नहीं है कि उन्होंने ब्रश्टाचार किया है वो इसलिए जेल में है क्योंकि उन्होंने बीजेपी में शामिल होने से इंकार कर दिया है आज हम को अपनी पार्टी में शामिल करवा के ऐसे तो देश आगे नहीं बसे कि यह चल रहा है यह जो कुछ भी चल रहा है बहुत खतरना कि यह हमारे जनतंत्र के लिए बहुत गलत है इसे रोकना हो मैं हमेशा देश के लिए लड़ाऊं मेरा तन मन धन देश के लिए मेरी एक एक सा कि जान से इनके खिलाफ लड़ रहा हूँ है आपका साथ चलिए